अपन ने लास्ट वीडियो में जो bitcoin के इंपॉर्टेंट लेवल्स की बात करी थी, सारे टूट चुके हैं क्योंकि यहाँ पे सेलर वापस से एक्टिव हो चुके हैं। वो क्यों, यहाँ पे बात करते हैं। देखो चार्ट में आप देखिए, ये जो मैंने आपको बताया था इकतीस हज़ार आठ सौ डॉलर का जो लेवल है वो है एरिया ऑफ हाई कॉन्फ्लुएंस। कहने का मतलब कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रेडर्स एक्टिव रहते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे क्या करना है। जैसे यहाँ पे देखो क्या हुआ, बार बार प्राइसेस क्या करी थी, यहाँ पे टेस्ट करी थी इस वाले रेजिस्टेंस को। देखो मल्टीपल टाइम यहाँ पे भी किया, लास्ट टाइम भी किया, तो यहाँ पे लास्ट टाइम किया तब क्या सोचा लोगों ने कि यहाँ पे अब शॉर्ट कर लेना चाहिए, तो इन्होंने शॉर्ट किया और सेलर्स हेवी एक्टिव हो गए। और यहाँ पे जो मैंने आपको ये बॉक्स बताया था कि इकतीस हज़ार दो सौ डॉलर से लेकर इकतीस हज़ार डॉलर तक का ये रेंज है, वहाँ से bitcoin रिटेस्ट करके ऊपर जा सकता है, या फिर इसको नहीं होल्ड कर पाया तो तीस हज़ार पाँच सौ डॉलर पे रिटेस्ट कर सकता है। तो क्या हुआ, इसने तो दोनों को ही तोड़ दिया, क्योंकि इतनी हेवी तरीके से सेलर यहाँ पे एक्टिव हुए कि प्राइसेस को यहाँ नीचे वाला जो सपोर्ट है, जो कि अभी ये मिड वाला सपोर्ट है जो कि है उनतीस हज़ार पाँच सौ डॉलर के अराउंड, अगर इसको भी होल्ड नहीं कर पाया तो प्राइसेस डायरेक्टली आपको अट्ठाईस हज़ार छः सौ डॉलर के अराउंड देखने को मिलेगी। लेकिन ये मिड वाला जो सपोर्ट है बहुत अच्छे से यहाँ पे वर्क कर रहा है। ये जो एरिया, ये भी एरिया ऑफ हाई कॉन्फ्लुएंस है कि मतलब यहाँ पे भी ट्रेडर्स की नज़र है। अभी यहाँ से बहुत ज़्यादा ट्रेडर्स लॉन्ग करेंगे। अब जो लॉन्ग करेंगे तो bitcoin की प्राइस जिस तरीके से नीचे आई है, तो ये बुल्स एक्टिव होने के बाद प्राइसेस को ऊपर लेके जाएंगे चौंतीस हज़ार डॉलर के, और फिर वो बन जाएगा हायर हाई। क्योंकि देखो एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जब भी कोई भी यहाँ पे पैटर्न होता है उसको जिस भी डायरेक्शन में ब्रेकआउट मिलता है, यहाँ पे देखो ये हॉरिजॉन्टल चैनल है और इसको ब्रेकआउट मिला ऊपर की ओर, तो अब यहाँ पे क्या है, यहाँ बुलिश सिनेरियो ही है। ये नहीं कि ये, ये एरिया तोड़ दिया तो अब नीचे जाएगा। ये जो मिड वाला ये जो सपोर्ट है यहाँ से प्राइसेज में अच्छा खासा जंप आ सकता है उनतीस हज़ार पाँच सौ डॉलर से, और ये हो जाएगा हायर लो, और अगेन यहाँ से जंप होके चौंतीस हज़ार डॉलर के अराउंड जाएगा, तो वो हो जाएगा हायर हाई। अगर यही सीन उलट होता, सपोज करो ये उलट होता, तो यहाँ से अपन है ना नीचे की ओर जाते दस पंद्रह परसेंट, तो bitcoin की प्राइसेस वापस यहाँ से नीचे से आने के बाद रिटेस्ट करने आती, फिर नीचे नीचे जाती, वो बेरिश सिनेरियो होता। लेकिन ये क्या हुआ है, यहाँ हॉरिजॉन्टल चैनल में यहाँ ब्रेकआउट हुआ ऊपर की ओर, तो यहाँ चांसेस भी बुलिशनेस के ही हैं। तो बस देखने वाली बात अब ये रहेगी, जो उनतीस हज़ार पाँच सौ डॉलर के अराउंड ये जो एरिया है, जो ग्रीन डॉटेड मैंने लाइन बनाई है, यहाँ से अब प्राइसेस कैसे मूव करती है। यहाँ हो सकता है अब थोड़ी बहुत कैंडल से, फोर आवर की कैंडल है, तो यहाँ पे ये थोड़ा कंसोलिडेट करे और यहाँ से हेवी जंप आए। और ये एरिया इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, यहाँ पे देखो बार बार पीछे आप देख सकते हैं ये सपोर्ट रेजिस्टेंस की तरह ट्रीट करा है इसने। देखो तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रेडर्स की नज़र है, यहाँ पे बहुत ही हेवी जंप आने के चांसेस रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या करेंगे लोग, बहुत ज़्यादा हेवी अमाउंट से लॉन्ग करेंगे। और ये हायर लो हुआ तो यहाँ से प्राइसेस अब अगेन ऊपर ही ऊपर जाती जाएगी, और फिर चौंतीस हज़ार डॉलर के राउंड जाके फिर थोड़ा बहुत स्लाइटली डाउन होके फिर छत्तीस हज़ार डॉलर, फिर थोड़ा डाउन होके फिर अड़तीस हज़ार डॉलर, इस तरीके से ऊपर जा सकता है।
जो यहाँ से अब जिस तरीके से नीचे आया ना ये सारे लेवल्स तोड़ तोड़ के bitcoin, वैसे ही यहाँ पे सारे लेवल तोड़ तोड़ के अब ऊपर की ओर भी जाएगा। तो बस अब देखने वाली बात यही है क्या कि आप यहाँ पे इस जो ये एरिया बताया मैंने वहाँ पे फोकस करके रखिए। ये एरिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ पे होल्ड नहीं करा तो फिर डायरेक्टली अट्ठाईस हज़ार छः सौ डॉलर के अराउंड bitcoin की प्राइसेस आएगी और यहाँ पे तो होल्ड करना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा बुल्स के लिए अगर प्राइसेस को ऊपर लेके जाना है। अगर यहाँ पे बुल्स एक्टिव नहीं है तो फिर तो प्राइसेस डंप होते हुए देखने मिलेगी, वो भी बहुत हेवी, क्योंकि इसके नीचे ज़्यादा यहाँ पे सपोर्ट नहीं है। तो तेईस हज़ार डॉलर फिर उन्नीस हज़ार डॉलर, लेकिन वो चांसेस नहीं है अभी फ़िलहाल। क्या चांसेस है देखो, यहाँ पे पहले यहाँ फोर आवर के चार्ट में डिसेंडिंग ट्रायंगल बन रहा था और डिसेंडिंग ट्रायंगल को तोड़ के भी bitcoin ने अच्छा खासा पंप दिखाया और यहाँ पे ये हॉरिजॉन्टल चैनल भी टूट गया। तो बुलिशनेस के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई हैं। बस ये देखते हैं कि ये वाला सपोर्ट है, यहाँ से ये हायर लो बन के प्राइसेस में अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिलता है कि नहीं। मुझे हेवी चांसेस लग रहे हैं कि यहाँ से प्राइसेस में अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है क्योंकि ये हायर लो होगा। अब यहाँ से हेवी पंप आएगा तो वो बहुत ज़्यादा बढ़िया रहेगा ओवरऑल Crypto मार्केट के लिए। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है। जो मैंने आपको यहाँ पे की लेवल्स बताए हैं उनका यहाँ पे ध्यान में रखना, फोकस रखना और उनके अकॉर्डिंग आप अपना नेक्स्ट ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी बना सकते हो या फिर अपना यहाँ पे ट्रेड ले सकते हो। तो आई होप आपको इस वीडियो में सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर इस वीडियो में आपको जरा सा भी नॉलेज मिला हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे भी आपको इसी तरीके से अच्छे अच्छे वीडियो मिलते रहेंगे।